जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। SSC GD भर्ती 2022 को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए लेके आया हूं। काफी ज्यादा अभ्यर्थियों के कमेंट्स आ रहे थे, जैसा कि यहां पर आप देख रहे होंगे ये एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल और काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा। बहुत सारे बच्चों ने मेरे पास व्हाट्सएप पे भी इसे सेंड किया कि सर क्या एग्जाम डेट है वो पोस्टपोन्ड कर दी गई क्या SSC GD की, क्योंकि काफी लंबे समय तक लगभग 6 से 7 दिन तक एसएससी की वेबसाइट सही तरीके से नहीं चल पाई थी। लाखों अभ्यर्थी ऐसे थे जिन्होंने फॉर्म इस बार SSC GD का अप्लाई नहीं कर पाए थे और उनकी लगातार यही मांग थी कि अभी डेट को बढ़ाना चाहिए एसएससी को, ताकि जो बच्चे हुए अभ्यर्थी है जो लास्ट समय में सर्वर डाउन की वजह से फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे उन सभी को मौका मिल पाए। तो इसको लेकर क्या एग्जाम डेट भी पोस्टपोन्ड की गई है क्या एसएससी की तरफ से? इसको लेकर दोस्तों ये अमर उजाला का न्यूज़पेपर आर्टिकल बताया जा रहा है और यहां पर आप देख सकते हो SSC GD परीक्षा मार्च 2023 को होगी, सभी के लिए बड़ी खबर। क्या देखो आप लोगों का एग्जाम 10 जनवरी से शुरू होने वाला था, ऐसे में क्या आप लोगों का एग्जाम है वो अब जनवरी की बजाय मार्च में होगा। कब तक एग्जाम होगा पूरी की पूरी जानकारी आपको ऑफिशियली साइट के थ्रू, ऑफिशियली नोटिफिकेशन के थ्रू बताने वाले हैं। बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखना। साथ ही अगर आप SSC GD Constable की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए हमारा फौजी बैच आ चुका है। मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में घर बैठे आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑल सब्जेक्ट की क्लासें आप लोगों को मिल जाएगी, उसके साथ ही पीडीएफ नोट्स आप लोगों को मिल जाएगा, पीडीएफ नोट्स के साथ Test Series मिल जाएगी। और आप सभी को पता है जितनी ज्यादा आप ऑनलाइन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोगों का स्कोर बढ़ेगा। सब कुछ आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में दिया जा रहा है। तो अभी जाके बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और अभी से तैयारी को बेहतरीन कर दे, क्योंकि हाल ही में बीएसएफ ट्रेड्समैन का एग्जाम हुआ है और 99% क्वेश्चन है वो हमारे इसी बैच से आए थे। तो अच्छी बात है क्योंकि सेम सिलेबस अगर आप कोर्स से तैयारी कर रहे हैं या सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो आपको प्रैक्टिस करना काफी ज्यादा जरूरी है और वो भी ऑनलाइन प्रैक्टिस। तो आप लोगों के लिए हमारे बेस्ट एग्जाम के एप्लीकेशन पर यहां पर आप देख रहे होंगे SSC GD की Test Series भी आ चुकी है मात्र 99 रुपए में। आप जो ऑनलाइन टेस्ट देते हैं उसी के अकॉर्डिंग आप टेस्ट दे पाएंगे, अपनी रैंक जज कर पाएंगे, अपना स्कोर चेक कर पाएंगे, अपना सॉल्यूशन है वो पूरा देख पाएंगे। साथ ही ऑल इंडिया आपकी कितनी रैंक आई है वो भी यहां से आप चेक कर सकते हैं। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं, यहां पर आप देख रहे हो SSC GD की परीक्षा है वो मार्च में बताई जा रही है। सबसे पहले मैं एसएससी की ऑफिशियल साइट पे लेके चलता हूं। बिल्कुल यहां पर गूगल पे जाते हैं, सर्च करते हैं एसएससी। ये एसएससी हमने सर्च किया, एसएससी की ऑफिशियल साइट ओपन होकर आ चुकी है और यहां पर दोस्तों कोई भी नोटिस ऐसा जारी नहीं हुआ है जिससे कि आपका एग्जाम है उसे पोस्टपोन्ड किया गया है। लेकिन एक नोटिस वायरल हो रहा है तो एसएससी की तरफ से एग्जाम की फाइनल डेट है वो कौन सी बताई गई, बिल्कुल आप यहां पर देख लीजिएगा।
यहां पर आप देख लीजिएगा important notice schedule of examination, examination का जो शेड्यूल है एसएससी की तरफ से जारी किया गया है। सबसे पहले उसी पे चलते हैं, तो इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं। ये नोटिस हमारे सामने डाउनलोड होके आ चुका है और यहां पर आप देख लीजिएगा ये सारा का सारा ऑफिशियल है, किसी प्रकार का फेक न्यूज नहीं है। तो यहां पर आप देख सकते हैं इस नोटिस में आप नंबर पॉइंट नंबर तीन देखना, constable GD in central armed police forces caps NIA SSM and rifleman GD Assam rifle examination 2022। और आपका जो एग्जाम होगा वो सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आप लोगों का होने वाला है। और आपका जो एग्जाम होगा वो होगा 10 जनवरी से, 10 जनवरी 2023 से लेकर 14 फरवरी 2023 तक। मार्च में आप लोगों का एग्जाम नहीं होगा, एसएससी ने पहले ही कैलेंडर में डेट जारी कर दी है, तो आप बिल्कुल भी फेक न्यूज पर विश्वास न करें। अब मैं उस आर्टिकल पे आपको लेके चलता हूं जो कि न्यूज़पेपर में आया है। बिल्कुल ये आर्टिकल आप देख रहे होंगे, ये एक फेक आर्टिकल है, इसमें दोस्तों एडिट किया गया, आपको देखने से ही पता चल जाएगा कि यहां पर जो लिखा गया है वो एडिट किया गया, जबकि इसके अंदर जो चीजें लिखी गई है वो कुछ अलग बता रही है, जबकि मेन जो आर्टिकल में मेन टाइटल जो लिखा हुआ है वो आपको अलग बता रहा है। तो इससे साफ-साफ पता चलता है कि ये बिल्कुल फेक है। आप लोगों का जो एग्जाम है वो 10 जनवरी से ही होगा और 10 जनवरी की डेट ही मान के आप लोगों को तैयारी करनी है। 14 फरवरी तक आप लोगों का एग्जाम चलेगा और इसी साल मतलब 2023 में आप लोगों का दिसंबर तक ज्वाइनिंग भी हो जाएगा। तो बेहतरीन तैयारी करना, वैकेंसी काफी अच्छी है, पैंतालीस हजार वैकेंसी है और इस बार 2021 से काफी कम फॉर्म अप्लाई हुए हैं। वैकेंसी भी डबल आप मान के चलिएगा। अभी वैकेंसी आप लोगों की और भी इसमें इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि सीआरपीएफ में जितनी वैकेंसी आप लोगों की इंक्रीज होनी थी, बढ़नी थी, उतनी वैकेंसी आप लोगों की नहीं बढ़ी है। लेकिन अच्छी अपडेट आप लोगों को मिल सकती है, क्योंकि ऐसा 2018 में भी एसएससी की तरफ से भाई किया गया था। जब आप लोगों का रिजल्ट आ गया था, जब आप फिजिकल क्वालिफाई हो गए थे, उसके बाद में आप लोगों की वैकेंसी इंक्रीज की गई। तो देखो जितनी ज्यादा आप जाओ, आप, आप लोगों के पास में समय बचा है, उसमें जितनी ज्यादा आप ऑनलाइन प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज्यादा आप Test Series लगाएंगे, तभी आप लोग एसएससी का SSC GD में अच्छा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि ऑनलाइन और ऑफलाइन में बहुत ज्यादा अंतर होता है और आपका जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन होगा और इससे बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलने वाली है। काफी अच्छी और बड़ी वैकेंसी है इस बार, बहुत ही बड़ा व सुनहरा मौका आप लोगों के लिए SSC GD में भर्ती होने का। तो आप Test Series में जाके Test Series जरूर देना, क्योंकि सारे के सारे प्रीवियस ईयर के पेपर है, उससे आपको जो स्कोर बनेगा उससे आपको पता चलेगा कि हाँ मुझे कौन-कौन सी चीजें अभी पढ़नी है और कौन-कौन सी चीजें मेरी अच्छी तैयारी है। तो उसी के अकॉर्डिंग अगर आप तैयारी करेंगे तभी जाके आप कम समय में बेहतरीन स्कोर कर पाएंगे और अपना जो सिलेक्शन है वो ले पाएंगे। इसके अलावा SSC GD भर्ती से जुड़ा आप लोगों का कोई भी डाउट आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।